कम हो आता ही नहीं है भैया कोई पब्लिक, आना जाना कम क्या हो गया है, बहुत लॉस है भैया।
तो काफ़ी लॉस हो रहा होगा आपको। बाइक की पार्किंग दस रुपया, कार की फोर व्हीलर की,
दस रुपये, बीस रुपये, दो घंटा,
और टाइम कुछ है दो घंटे का।
दो घंटा।
गाइस मैं हूं सौरभ, आपका स्वागत कर रहा हूं अपने चैनल Patna Instant पे फिर से। मैं जा रहा हूं गाइस Maurya lok. आज Maurya lok का कॉम्प्लेक्स जो होता है हमारा, जो हमारा डगमरा चौराहे के पास है, वो बिल्कुल चेंज हो गया गाइस। और कैसा चेंज हुआ है आपको देख के थोड़ा दुख भी होगा, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, जो नियम है वो नियम है। तो चलते हैं सीधे campus के अंदर, बने रहिए। तो शनिवार का दिन है, सैटरडे है, और Maurya lok ऐसा दिखता हुआ दिख रहा है, वो मतलब समझ में नहीं आ रहा ऐसा क्यों हुआ है। तो इसका कारण क्या है, जो भी यहाँ पे फास्ट फूड के जो भी काउंटर्स थे वो टोटल पूरी तरह से हटा दिए गए हैं, इसलिए कि हर एंट्री पे गेट लगा दिया गया है। आप ये देख सकते हैं कि हर एंट्री पे गेट लगा दिया गया है, और गेट का जो भी है उस, उसका वो पैसा है, फीस है, जो भी आते हैं उसको वो पार्किंग का अमाउंट देना पड़ेगा, उसके बाद ये एंट्री करेंगे। Maurya lok में करीबन चार गेट है गाइस, और चारों गेट में वो गेट लगा दिया गया, एंट्री गेट, और पार्किंग जोन करके बना दिया गया है काफ़ी अरेंज्ड सिस्टमेटिक वे में कि आप पार्किंग गाड़ी गाड़ियों का यहाँ कर सकते थे। पहले याद कीजिए गाइस, यहाँ पे पूरा स्टॉल रहता था जो भी फास्ट फूड का या खाने पीने का, और यहाँ पे एक हब रहता था लोगों का आने का, लोग गैदर करते थे, घूमते थे, मस्ती करते थे, स्टूडेंट्स काफ़ी आते थे। बट अब आज का ये जो <laughs> Maurya lok दिख रहा है वो बिल्कुल ही बदला हुआ दिख रहा है। लोग यहाँ पे जमे नहीं हैं, लोग यहाँ पे आ नहीं पा रहे हैं, मतलब इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। एक patna में हमारा बहुत बढ़िया campus था कह के Maurya lok में, लेकिन आज के डेट में देखिए कि कैसा बदल चुका है, कैसा हो चुका है, बिल्कुल खाली खाली सा दिख रहा है और बिल्कुल डिफरेंट हो गया। आपको तो पिछला vlog में याद ही हो गया होगा कि Maurya lok कैसा दिखता था और आज देखिए आज कैसा दिख रहा है। हर जगह पार्किंग का एक, एक बहुत ही सिस्टमेटिक वे से जोन बना दिया गया है और ढंग काफ़ी ढंग से लग रहा है, काफ़ी अच्छे से लग रहा है। बट वो जो चार्म्स था, Maurya lok का चार्म था, वो बिल्कुल एक ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है और ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है। मुझे ये vlog बनाने में खुद अच्छा ही लग रहा है कि Maurya lok कैसा, कैसा patna का जो दिल था वो पूरी तरह से बदल गया। बट ठीक है, एक नियम और एक कानून भी एक बात होती है, तो कुछ वजह से ही यहाँ पर ऐसा बनाया गया होगा, जो भी सिस्टम से बनाया गया है, सब सिस्टम के वजह से। आपको देख सकते हैं कि मेरे पीछे सिर्फ गाड़ियों का जो पार्किंग है वो दिख रहा होगा। बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से गाड़ी लगाए हैं लोग। यहाँ पे ऑफिस है, बैंक्स है और काफ़ी शॉप्स है, तो उनके ओनर्स की गाड़ियाँ होंगी या कस्टमर की गाड़ी होंगी, बट सबकी पार्किंग गाइस मैं बता दूँ। और यहाँ पे एक समय था कि गाड़ी लगाने का जगह नहीं मिल पाता था यहाँ लोगों को, तो अब तो खैर पार्किंग ही पार्किंग है, because अब पैसे हो गए हैं तो लोग अब जिनको पैसा देना है वही पार्किंग लगाएंगे, जिनकी ऑफिस है वही लगाएंगे पार्किंग। लेकिन यहाँ का जो चार्म था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। थोड़ा बहुत दिख रहा है, कुछ कुछ काउंटर्स है जो यहाँ लगे हुए हैं। चलिए देखते हैं वहाँ पे कौन से काउंटर की पार्किंग आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पार्किंग लिया जा रहा है, और पता करते हैं कि कितना पार्किंग बाइक का है और कितना पार्किंग गाड़ी फोर व्हीलर का है। बाइक की पार्किंग कितनी है भैया यहाँ पे? बाइक की पार्किंग दस रुपया कार की, फोर व्हीलर की।
बीस रुपये दो घंटा।
और टाइम कुछ है दो घंटे का।
दो घंटा।
गाइज आप देख सकते हैं कि पार्किंग यहाँ लिया जा रहा है कि बाइक का दस रुपये और गाड़ी का दो घंटे का बीस रुपये। तो ठीक है, लोग यहाँ पे जो ज़रूरत है वो आएंगे और लगा के अपना पार्किंग करके वापस जाएंगे। तो कितने अच्छे ढंग से सिस्टमेटिक वे से पार्किंग बनाया गया। देखिए यहाँ पे पहले चाउमीन का, गुपचुप का ठेला लगा करता था, अब ये बिल्कुल चेंज हो गया। और ये हमारा एक काउंटर जो है वो फास्ट फूड का ये लगा हुआ है, ये लगा हुआ है और बगल में ये बंजारा वाला भी लगा हुआ है। इसके अलावा यहाँ कोई भी गाइस खाने पीने का काउंटर नहीं दिख रहा है। अब इन्होंने क्यों लगा रखा है उसके पीछे कुछ कारण होगा, नगर निगम से इन्होंने परमिशन लिया होगा तभी इन्होंने लगा रखा है इसको। तो गाइस आप आके यहाँ भी इंजॉय कर सकते हैं। अभी आपके पास खाने पीने के जो फैसिलिटीज़ हैं वो काफ़ी उपलब्ध हैं। और ये देखिए गाइस, ये काफ़ी अच्छा ड्राइव वे करके बना दिया गया है कि आप इधर से निकलें, इधर से एग्जिट करें, उधर से एंट्री करें। देखिए यहाँ पे ड्राइव वे करके लगाया गया है। और यहाँ पे याद कीजिए गाइस कि पहले काफ़ी सारे काउंटर्स लगे रहते थे आइसक्रीम्स के, सब निकल हट चुके हैं। और एक और है मसाला डोसा काउंटर, ये भी लगता है कि परमिशन लेके लगा रखा है इन्होंने। और मेहंदी लोग, मेहंदी जो लगते हैं वो लगा रहे हैं, मेहंदी वाले हैं यहाँ पे। जो भी शॉप है, दुकान है, वो एज यूजुअल यहाँ पे है, बट उनको लॉस काफ़ी हुआ होगा because customer flow जो है वो काफ़ी कम हो गया पहले से गाइस। और यहाँ पे जो ठेला, जो काउंटर, जो भी काउंटर्स थे, लगता है कि बाहर की तरफ चले गए होंगे, वो मुझे पता नहीं कहाँ गए हैं, बट यहाँ से तो पूरा खाली हो गया गाइस, पूरा खाली, पूरा कैंपस खाली हो गया। बस एक चीज़ यहाँ बहुत अच्छा है, ढंग से है, जो पार्किंग। यहाँ जो मेहंदी लगाते हैं, जो कुछ हम हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं, जानते हैं कि क्या लॉस हुआ, इनको क्या परेशानी का सामना सामना करना पड़ रहा है।
सोनू कुमार नाम हुआ।
तो आप यहाँ मेहंदी का काम करते हैं, कितने दिनों से लगा रहे हैं यहाँ पे दुकान आप?
जी भैया। यहाँ पे पाँच छः साल हो गया भैया।
पाँच छः साल हो गया। तो अभी हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे पूरी तरह से जो भी काउंटर्स के ठेला वाला था सब हटा दिए गए हैं, तो इससे पब्लिक का भी आना जाना बहुत कम हो गया होगा,
हाँ, हटा दिया भैया। बहुत कम हो, आता ही नहीं है भैया कोई पब्लिक, आना जाना कम क्या हो गया है, बहुत लॉस है भैया।
तो काफ़ी लॉस हो रहा होगा आपको। पार्किंग का चार्ज लगा दिया गया, दो घंटे के लिए बीस रुपये लगा दिया गया है।
हाँ।
पहले जो परेशानी होती थी लोगों को पार्किंग लगाने पे, उससे तो खैर बहुत दिक्कत नहीं आ रही होगी, लेकिन उससे ज़्यादा दिक्कत आप लोग को आ रही है।
देखिए भैया, पार्किंग से उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं जितना यहाँ से काउंटर हटने से प्रॉब्लम है, क्योंकि हाँ बहुत लोग आते थे।
जी, काउंटर की वजह से लोग आते थे काफ़ी। आज तो शनिवार है, वो सब भीड़ दिख ही नहीं रहा है।
हाँ, प्लस में गेट एक एक गेट ही खोला है बस एंट्री के लिए, एक नंबर गेट ही बस खुला हुआ है, बाकी सारे गेट बंद है।
हम्म वो भी चार्जिंग है दो घंटे का, तो मतलब लॉस काफ़ी है आपको।
वो भी चार्जिंग है जी। बहुत लॉस है भैया, कोई मार्केट में दिख रहा है भैया, देख रहे हैं।
पूरा Maurya lok देखिए गाइस, ये सैटरडे का दोपहर है, ठंड का मौसम है और बिल्कुल ये सन्नाटा आप देख सकते हैं। हर कैंपस बहुत कम लोग दिख रहे हैं, जिनको बहुत ज़रूरत है आने का, जिनको रिक्वायरमेंट है वही लोग आ रहे हैं, बट इन जैसे लोगों को काफ़ी दिक्कत हो रही है, दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो हम लोग आगे, ठीक है, धन्यवाद।
Thank you ji.
तो आगे चल के देखते हैं हम लोग और भी आगे। कैसा आपने सुना एक मेहंदी वाले का जो न्यूज़ है कि काफ़ी दिक्कत है, काफ़ी प्रॉब्लम है।
Campus.
कस्टमर था इनका, वो अब नहीं है, वैसा जो भीड़ है वो नहीं है। बट शादियों में, पार्टी में तो यहीं लोग आके लगवाएंगे। पूरा कैंपस खाली। जब यहाँ पहले काउंटर्स दिखते थे और लोगों का भीड़ होता था, वहाँ सिर्फ गाड़ी ही दिख रहा है अब। <laughs> तो बिल्कुल बदला हुआ नज़र आ रहा है गाइस। जो शॉप से दुकान है वो तो चलेंगे ही क्योंकि वो रिक्वायर्ड है, बट उनको भी लॉस होगा क्योंकि जो विंडो कस्टमर आते हैं वो काफ़ी कम। बता दूँ, ये जो पार्किंग सिस्टम से बनाया गया है इस पर काफ़ी सहूलियत भी हो, लोगों को हो रहा है। तो उसका पार्किंग का चार्ज है दो घंटे का, गाड़ी का बीस रुपया, कार का टाइमिंग लिखा जाएगा टिकट में, और बाइक की बाइक का दस रुपया। और जैसे ही आप एग्जिट करोगे वो टाइम नोट करेगा, अगर आपका टाइम क्रॉस करता है तो फिर आपको वो एक्स्ट्रा पेमेंट देना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स ये था बदला हुआ मौर्या लोक जो मैंने आपको दिखाया इस vlog में। काफ़ी दुख हुआ देखकर, लेकिन धीरे धीरे ये भी चाम में वापस आएगा, I hope, आशा करता हूँ। तो अगर मुझे अगर आपको ये मेरा vlog पसंद आया होगा थोड़ा सा भी, तो उसको शेयर करें, लाइक करें और प्लीज़ बेल आइकन जरूर दबा दें और सब्सक्राइब जरूर कर दें मेरे चैनल को। Bye bye and take care, enjoy.